स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो पे। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है आनंद और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस नए वीडियो के साथ। दोस्तों DD free dish के अलावा अगर हम कोई भी satellite सेट करना चाहते हैं तो को बहुत सारी सैटेलाइटें ऐसे हैं जो कि हम सेट करना चाहते हैं। अगर हम बात करें expreesam6 हो, expreesam7 हो, चाहे हम तुर्क सेट हो, चाहे एशिया सेट 5 हो, या हम बात करें A B S Q band हो, चाहे हम बात करें थाईकॉम हो, बहुत सारी सैटेलाइटें हम सेट करते हैं और अनगिनत टीवी चैनल को हम देख पाते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें तो आज की डेट में expreesam6, expreesam6 जिसका सिग्नल पूरे इंडिया में नहीं था, आज की डेट में वो सिग्नल चालू हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, ये अभी की अपडेट है और सबसे लेटेस्ट अपडेट है कि expreesam6 53 degree east satellite फिर से ऑन हो चुकी है और इतने बड़े डिश पे हो चुकी है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम बात करें इसकी फ्रीक्वेंसी की तो फ्रीक्वेंसी भी दिखाऊंगा, सिग्नल भी टेस्ट कराऊंगा आप लोगों को और इसके अलावा आपको चैनल भी बताऊंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, वीडियो अच्छा लगे तभी करिएगा लाइक। देख लीजिए, ये मैंने स्कैन किया हुआ है और ये हमारी जो कि डिश है जो कि आप लोग देख सकते हैं और इस तरह से मैंने इसको सेटिंग किया है। तकरीबन 9 टीवी चैनल हमको आज के डेट में स्कैनिंग के दौरान में मिले हैं, जो कि 4 नंबर पे आप चैनल देख सकते हो, 5 नंबर, 6 नंबर, 7, 8 और 9। हम इसको क्या करेंगे, फर्स्ट क्लास का इसको सेव करेंगे, ठीक है। सेव कर लिया हमने और सेव करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, expreesam 53 degree east को सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए हमने सेलेक्ट कर लिया, ये पहले के चैनल है। अब यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे 14 नंबर से। ये टेस्ट का चैनल आप लोग देख लीजिए जो कि यहाँ पे सिग्नल आ रहा है। फ्रीक्वेंसी की अगर हम बात करें तो फ्रीक्वेंसी आप लोग देख सकते हैं, फ्रीक्वेंसी रहेगी ग्यारह छः सौ साठ हॉरिजॉन्टल दस पाँच सौ रहेगी। और इसी के साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप रसा देख सकते हैं, ओके। रसा के जगह पे आपको कोई चैनल नया मिल रहा है जो कि आर के नाम से है, कोई आर टीवी के नाम से है। और वतन की बात करें तो वतन भी आप इजीली तरीके से लुत्फ़ उठा सकते हैं। मसल टीवी की बात करें, मसल टीवी जो भी ये भी चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके अलावा अगर बात करें राह फ़दा टीवी तो ये भी ऑन है। और इसके अलावा झूमर, झूमर की बात करें दोस्तों तो ये चैनल चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा अगर पीके स्पोर्ट की चैनल की बात करें तो पीके स्पोर्ट भी चैनल कोई दिक्कत नहीं है और बहुत ईजिली तरीके से आप इंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं ज़्यादा तो नहीं दिखाऊंगा, आप समझ सकते हैं। आर टी दे, आर टी अरब, ये सब चैनल नहीं चलते हैं जो कि यहाँ पहले चलते थे लेकिन अब नहीं चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पीके जो चैनल की बात करें तो यहाँ पे एन टी वी जो कि चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आप समझ सकते हैं हमारे भावनाओं को। बाकी आप 53 डिग्री सेट करके आप बहुत ईजिली तरीके से इंजॉय कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, दिखिएगा नहीं, सिग्नल क्वालिटी देख लीजिए और आर टी चैनल और इसके अलावा टेस्ट का चैनल है तो जो कि सिग्नल मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे कोई भी चैनल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो कि अगर हम बात करें पीके जो कि स्पोर्ट वाला चैनल, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो कि चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ए टी वी स्पोर्ट और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो आज की डेट में सबसे बड़ी अपडेट है और अभी तुरंत आप सेट करिए और आप एक नहीं दो दो टीवी चैनल आप इंजॉय कर सकते हैं। कौन कौन सा टीवी के चैनल की बात करें तो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पे आ, मैं दिखाने की कोशिश तो करूँ कर ही सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ये जो हमारा चैनल चल रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले एल एम बी को सीधा कर लेता हूँ ताकि नो सिग्नल हो जाए, ठीक है। और नो सिग्नल होने के बाद जो कि पीके स्पोर्ट के जगह पे ए स्पोर्ट है और झूमर के जगह है झूमर और वतन के जगह पे वतन। तो बहुत इजीली तरीके से देख सकते हैं ग्यारह छः सौ साठ हॉरिजॉन्टल दस पाँच सौ फ्रिक्वेंसी है। अब यहाँ पे टेक्स्ट दो का चैनल जो कि आप देख सकते हैं और फ्रिक्वेंसी आप फिर से भी नोट कर सकते हैं, ग्यारह छः सौ साठ हॉरिजॉन्टल दस पाँच सौ है। फ्रिक्वेंसी पे मैंने नो सिग्नल किया हुआ है जो कि एल एम बी घुमाकर, फिर भी मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये जो फ्रिक्वेंसी है इसको मैं हॉरिजॉन्टल में कर दूंगा और वहाँ पे आप देख सकते हैं सिग्नल आ चुका है। वीडियो कोई भी कटिंग नहीं है, बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने बताया है, आप लोग समझ गए होंगे इशारों इशारों में। दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे कि मेरा कहने का मतलब क्या है और बहुत इजीली तरीके से चैनल चल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सेटिंग करो, आप लोग कमेंट करो, क्योंकि ये ऑल इंडिया में ये satellite नहीं सेट होती है। फिर भी आप लोग अगर कोशिश करेंगे तो बहुत सारी जगहों पे होती है, जैसे आ, बात करें एमपी में पूरा हो जाता है, उत्तर प्रदेश में पूरा हो जाता है, राजस्थान में, गुजरात में, महाराष्ट्र में, ऐसी जगहों पे बहुत ईजिली तरीके से हो जाता है, हरियाणा, पंजाब और इसके साथ में उत्तराखंड के कुछ हिस्सों में और इसी के साथ में कोलकाता के कुछ हिस्से में आ, ये satellite express M six से सेट हो जाती है। अगर थोड़ी सी बड़ी साइज अगर डिश की की जाए, चार फीट छः फीट, तो और भी जगहों पे ये satellite सेट की जा सकती है। लेकिन आपको तमिलनाडु हुआ, केरल हुआ और पांडिचेरी हुआ, ऐसे जगहों पे ये आंध्र प्रदेश हुआ, यहाँ पे ये satellite सेट नहीं होती। अगर छः फीट आठ फीट की अगर डिश क्यू बैंड की इस्तेमाल की जाए तो हो सकता है हो जाए, लेकिन मैं पूरी तरह से कंफर्म नहीं कर सकता, लेकिन हाँ satellite सेट हो जाएगी। बाकी रहा ये आज की अपडेट, अगर ये अपडेट आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए विजिट किए चैनल को लगे है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि अब आईपीएल आने वाला है। मिलते हैं आप लोगों से नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।